हाई नमस्ती सच्छाइका स्लाम वालेकूम उम्मीद करते हैं से लोग खेरेसे होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे आज की जो मेरी रेक्शन वीडियो है वो मुलाना रजा साकी मुस्तफा जी का एक बियान है जिसमें उन्होंने जो हज़त उमर है उनकी साथगी को बियान किया गया तो हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और फिर हम लोगों को भी पता चलेगा कि उनकी क्या साथगी थी यह हम सब को पता है कि वो प्रॉफे मुहमद सिल लाहिवसलम के साथ में हमेशा रहते थे इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उनका तख्त को सोने जबुर्जत का नहीं था मस्जद नबवी की चटाई थी और सारा दिन वहां बैटके लोगों की बाते सुनते और जर रात के अंदेरे गहरे होते उमर भेस्ट मदल के मदीने की गलियों का गश्ट करते कहा तुमारे घर से धुआ निकल रहे है और बच्चे रो रहे हैं उनको खाना कीव नहीं देती कहने लगी अमर की जान को रो रही है उमर के पहुद लेजे जमीन निकल गए कहा क्या हुआ कहा तीन दिन से हमारे हां खाने के लिए कुछ नहीं है रोजाना बच्चे रोते हैं और मैं हंडिया के अंदर पत्थर डाल करके नीचे से आग डालती रहती है के बच्चे इंतजार करके सो जाएंगे कम बख्त सो भी नहीं रहे और वो पत्थर पकेंगे भी क्या और मैं उमर की जान को रो रही हूं حضرت عمر کا کلہجہ دہلنے لگا فوراں پلٹے واپس بیت المال میں آئے घी का एक कनस्तर लिया आटे की बोरी ली मिर्च मसाला जात बहुत कुछ उठाया अपने कंदे पे रखा बोरी अपनी कमर पे ला दी عمر बیت المال से निकले तो आपके खादम असलम ने देख लिया आगे बढ़ा कहा मेरे आका मैं उठाता हूँ عمر की आँखों में आस हुए कहा असलम क्यामत के दिन मेरा बोज उठा लोगे कहा क्यामत के दिन तो अपना अपना बोज उठाना पड़ेगा कहा अमर को आज अपना ही उठाने दो حضرت عمر वो गी का कनस्तर और वो आटे की बोरी सर पे उठाए हैं और उस खातून के घर जाते हैं और दस्तक देती है वो जब देखती है उसकी जान में जाना आ जाती है कहा जल्दी जल्दी आटा गून दो और अमर सबजी काटने लग जाते है हजड़ते अमर رضی اللہ تعالی عنہ سبزی تیار کر دیتے उदर आटा गुर जाता है और फिर उपर चूला रखा जाता है चूले के अंदर आग रखी जाती है वो खाना पकाने लगती है आग बुचती है तारीख ने लिखा है आग बुचने लगती है उमर जुक करके फूंके मारता है खाना पक गया और बच्चों के सामने खाना रख दिया बच्चे खा रहे हैं अब बच्चे रोरो के निडाल हो चुके थे हजरत उमर अपने हाथों को और अपने गुटनों को और अपने पाउं को जमीन पे लगा के जिसता बकरी का बच्चा चलता है वेड़े के अंदर कभी इधर चलते हैं कभी इधर चलती ताकि बच्चे मुझे देख के खुश हो और दिल में कहते अमर जतना दोलार है अब इतना हसाना भी पड़ेगा तो कभी अमर अमीर अलमुमिनीन यह मैं किसी आज के जो है वो लोगों के वोटों पे मनतख्ब होने वाले हुक्मरान की कहानी नहीं सुना रहा मैं इस अमर की कहानी सुना रहा हूं जो तैइस्लाक मुरबा मील का हुक्मरान है आदी दुनिया का बादशा है حضرت عمر جس طرح بکری کا بچہ چلتا ہے इस तर अपने हाथ और अपने गुटने जमीन पे टेख करके जो है वो इस तरह चलते हैं बचे عمر को देख के मुस्कराते हैं जब बचे मुस्कराने लगे तो حضرت عمر ने उस खातून से कहा बुड़िया अमर को माफ कर दे उसने कहा तू इतनी हमदर्दी क्यों करता है कहा अमर बेचारा बड़ा फसा हुआ है फिक्र है उसको यर्मू को फूस्ता तो हुल्वान की जब फता है मिस्र तो तेयारी है ईरान की आते जाते वफ़त से मुलाकात भी करता होगा और शब को मालूम हालात भी करता होगा कांटों में उल्जी हुई बेचारे की जान है नीद उसको भी आती है आकर वो इनसान है मेरी बेहन उमर को माफ कर दे उसने कहा ना ना उमर की बात मेरे सामने न कर क्यामत का दिन होगा عمر کا گھرے بان ہوگا اور میرا ہاتھ روگا जब उसने ये बात कही तो عمر बस्दाश ना कर सके बच्चों के तरा बिलक बिलक करोने लगे कहा वो बदनसीब عمر तेरे सामने है आजी कहला जो कहना है क्यामत के दिन मुझे माफ रखना उसने का तू عمر है कहा बदनसीब عمر तेरे सामने खड़ा हूँ मेरे عمر कहते है अगर तजला के केनारे एक बकरी का बच्चा भी प्यासा मर गया उसका हिसाब भी عمر से लिया जाएगा हज़रत उमर निकले यरोशलम में एक उंट है एक गुलाम है कभी वो सवार होता है गभी आप बारी मकर्र की है जब करीब पहुंचे यरोशलम के तो उमर की बारी नकेल पकड़ने की और गुलाम की बारी उपर सवार होने की आगी गुलाम ने कहा आका मैं मर्जी से अपनी बारी छोड़ता हूँ आप आ जाएं दूश्मनों के मفتوहा इलाके में आ रही आरही है ताजा-ताजा इलाका फटा हुआ है इसलाम की शान और शोकत जाहर हो उमर नका hackers इसलाम की शान और शोकत ऐसे जाहर होती है अपनी बारी पे तुम बारी पे जो लोग मुन्तजर खड़े हैं दूर से जब देखा कहा इसकी हैबत से कामते थे हम ये तो कोई हबशी लगता है रंग काला है, होट मोटे है इससे तो ज्यादा हसीन इसका खुलाम है जो आगे आगे चल रहा है हज़रत अबू अबैदा ने कहा इस्तेकबाल किया तो हज़रत अबू अबू अबढ़े और उन्हुने आगे भर करके हज़रत अबू अबैदा के दोनों कंदों पे हाथ रखा और सुनू हज़रत अबू अबब्यदा कहा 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 एक जलील कौμ थे और अल्íbाशना इसल्ला कौम और मैं तुम्हें एक तारीख साथ बात कहने लगा हूँ और वो ये है कि जब तक हम इस इज़त वाले इसलाम के दामन को थामे रहेंगे हमारी इज़त काइम रहेंगे और जब इसलाम के लावा किसी और जगा से इज़त ढूंडेंगे तो दुस्वा करके रख दिये जाएंगे ये है वो खुलासा जो हज़रत अमर ने उम्मतों के अरूज और जवाल का बयान किया है इस उम्मत को जो खेरात मिली है तखत और ताज की वो पेंटागून से नहीं मिली वो वाशिंटन से नहीं मिली वो वाइट हॉस से नहीं मिली वो मुहम्मद अरूबी के जोड़ों का सदका मिली इसलिए जब हमने इसलाम से इनहिराफ किया पाकिस्तान हासल किया गया था पाकिस्तान का मतलब क्या لا الہ الا اللہ हमने उस नारे को छोड़ दिया हुआ हमने इनहिराफ कर दिया है आज हमारी नजरे मगरब की तरफ लगी है कि तख्त और ताज उस से नसीब होते हैं और दुनिया के उपर हम रस्वा होके रहे गए हमारी पस्ती, हमारी जबुहाली, हमारी जिल्लत का सबब ये है कि जिस जगह से में इजब मिली थी हमने वो मरकज ही छोड़ दिया है उस मरकज हयात को, उस मरकज जिन्दगी को, उस मरकज इजब को हमने छोड़ दिया है और दुनिया के ओ पर हम रस्वा हो रहे हैं इनी हाजरत ओमर की कहानी है वादी थाहामा से गुजर रहे थे कि बच्चों की तरह बिलक बिलक के रोने लगे ऑ्मर जाँ आदमी हो और बच्चों की तरह बिलक के रो रहे हो कहा तुम नही जानते मुझे बच्च्पन की कहानी याद आ गए का क्या कहानी है कहा यही अरजे तहामा थी मेरे बाप खताब ने मुझे पांच उट दिये थे कहा इन्हें लाइन में खड़ा करो सीधा मैं आगे वाला सीधा करता था पीछे वाला टेडा हो जाता पीछे वाला सीधा करता आगे वाला टेड़ा हो जाता मेरे बाप खताब ने मुझे बड़ा मारा कहा एक अरब के बेटे होके तुम से पांच उट लाइन में खड़े नहीं होते कहा एक जमाना अमर पे वो था कि इस से पांच उट लाइन में खड़े नहीं होते थे और आज शरक से लेकर घरब तक 23 लाक मुरभा मिल की हुक्मरानी और इनसान भी लाइन में खड़े है ये मुहम्मद अरभी के जोड़ों का सब्का नहीं या तो और क्या है उमर से तो पांच उट लाइन में खड़े नहीं होते थे तो ये इज़तें, ये तख्त उता, ये हकूमतें तो ये थी हज़त उमर की साथगी हज़त उमर जो है वो पुरॉफ मुहमा सललाई लाहिवा सलम के कमपैनियन थे कुरान नाजर होने से पहले वो बहुत क्रूल थे उन्हें नहीं पता था कि ये जिन्दकी हमें अल्ला की दी होई है और जो भी हमें मिल रहा है इस जिन्दकी में सब अल्ला की ही देन है तो उन्हें कुरान के बारे में पता चला अल्ला की बारे में पता चला की अल्ला कहम लोगों जो भी मिल रहा है वो अल्ला की देन हैं तो उसके बाद में उनकी लाइप बहुत ही जाधा चेंज्ज हो गई थी वह बहुत ही आप हरटीड बन गय थे और हरड किसी की मदद भी करते थे तो वह क्या होते थे अपनी पीट पर इतना सारा खाने-unde की चीजे लेकर जो भी नीडी लोग होते थे उनको देते थे बच्चे को ऐसे ही क्या है यह ने को और दालके उंग हो अजो सुन आयों तो इतने या वाज बोलती हैं किॹ्षित अजह ON उन्हें पता निचलता है कि यह हज़त उमर है मेरे सामने जो खड़े हैं अनलोगों को जो भी राशन है वो अलाके उनकी घर में डालते हैं तो जो हज़त अमर हैं उन्हें पता चल चुका था कि मरने के बाद में उन्हें अल्ला के सामने पेश होना है और उससे उनके सारे गुनाहों का हिसाब लिया जाएगा वो डरते थे कि उस टाइम पे मेरे साथ में अल्ला क्या करने वाले हैं जब अल्ला मुझे हो सकता है दोज मुरबा मालिक थे तो वह चीज मुझे नहीं पता 30 लाख मुरबा मील किया था उन्होंने किस चीज के लिए बोला है आप लोगों को पता है तो प्रीस राइट इन दा कॉमेंस हो गई है तो उनके लिए हमें तोबा मांगनी चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि जिंदकी में ह दुखाएं हमेशा नेक काम करें नेकियां कमाएं ओके जी आज की वीडियो को हम यहीं पर खत्म करते हैं बाब बाई